हलो दोस्तो नमस्कार मैं हूं इनोद और आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चेनल पॉल्ट्री होन दोस्तो एक फर्मर भाई ने कमेंड करके पूछा कि वो नया पॉल्ट्री फाम बना रहे हैं और उनके फाम का जो साइज है 100 फिट लंबा और 30 फिट चोड़ा तो दोस्तो उन फर्मर भाई ने कमेंड करके पूछा है कि वो नया जो पॉल्ट्री फाम बना रहे हैं तो उनमें फीडरों की संख्या कितनी होगी और लगने वाले ड्रिंकरों की संख्या कितनी होगी तो दोस्तों हमने उनके फाम का पुरा किल्कुरेशन किया है कि आगर वो फार्मर भाई साधरनल पॉल्ट्री फाम अगर बना रहे हैंihin तो कितने फिटरों की संख्या है उनको जो लगेगी और अगर वह इसी पॉल्ट्री फाम बनाते है तो उनमें वो कितने चिक्स डाल प फार्म हुआ और उसमें अगर वो साधरन पॉल्ट्री फार्म में चिक्स प्लेस करते हैं तो 1.3 स्क्वेर फिट पर बढ़ के हिसाब से जो कि हमें पता ही है हरे कंपनी इस फार्न इस्टेंडर को फालो करती है और अगर हम उपन पॉल्ट्री फार्म कर रहे हैं तो यह हमारे पॉल्ट्री फार्म अगर है तो उस कंडिशन में तो हम इस्टेंडर फालो करते हैं उसका भी कारान में बता दूं क्योंकि जो प्रावेट पॉल्ट्री फार्मर जो रहते हैं वो जो है उनको पता रहता है कि अगर रेट थोड़ा सा फ्लक्शुएट अगर रहा कम रहा तो थोड़े दिन और मुर्गियों को रोख सकते हैं इसलिए जो है वो 1.3 स्क्वेर फिट पर बढ़ के हिसाब से ही काउंट करके और मुर्गियां पॉल्ट्री फार्म के अंदर डालते हैं तो दोस्तों अगर 1.3 पर बढ़ के हिसाब से अगर हम प्लेस करें तो टोटल इस फा यह पर दानी से खासकते हैं 30 इस अच्छा रहेगा और अच्छा च्राइब माने तो 35 फीडर असानी से दाना खा सकता है तो हम 235 में 133 बेसे भाग कर देंगे तो हमारा निकल किया जाएगा मतलब कि अगर साधारन पूल्ट्री फार्म अगर बना रहे हैं और उसमें दाल र लगा सकते हैं तो दों 65 तो फीडर लगा सकते हैं और 65 ऐसोर पोड्रींवılmış और यह पूझत्ड फीड चाहिए तो आपको इसमें जो है 50 जिक्स फीडर आप करीद सकते हैं तो इसमें आपका जोईチ Scripture में भी काम हो करते हैं तो टोटल हम देखें कि establish अगर करते हैं तुर में करते हैं व्यक क्यांताइव रॉज़ सकते हैं दोस्तों यहां पे खायर सकते हैं तो हम इसमें बहने न लो है वही का वही फालो होता है सांब हम बढ़ने c team अगर अगर तो इसमें दोचार फीडर भढ़ने उori से कोई नुकसान नहीं है इस प्रकार seiner के हम लगाएं कि देखे दोस्तों यहाँ पर दम यहाँ पर ईगए उसको दाना यहाँ जाएंगे दाना या पानी यूफी दाना तो इसमें जो है दाने के वर्तन भी इतने नहीं थे और इस प्रकार से भी नहीं थे, चूर्कि मेरे फालसे निगोरा खुछ नहीं थी सीदे इंडे सीमें के सिमेंट की शियुआ है उसमें ही रस्तियां बंदी हुई थी तो इस प्रकार शोड़ा सा द्रिंकर फीडर इस परकार से मतलब आरेज्मेंट किया वा था पाने की तीन लाइन थी तो इस परकार से दाने की दो यहा फिर में टांग तक मैं तो इसनकी प्रकार से जगह बेस्टी चले और वहाम का कस्ट्रसन करवाईए एगा लिखतना ताकि दाने और पानी की कमी से जो हमें नुकसानों रहा हो नुकसान नहीं हो तो दोस्तों 144 फीडर लगा सकते हैं आप इसको 115 हमक्माँ लेते हैं और अगर आप जो है इसी पैल्टी फार्म कर रहे हैं तो हम यहां पर आट व ड्रिंक रहींगा निपल हमें निपल पर बढ़ गें साब से हम भाग करते हैं तो 360 जो है इस पॉल्ट्री फार्म के लिए जो है निप्पलें लगेगी यह देख रहे हैं निप्पलें आपको इसी पॉल्ट्री फार्म के लिए निप्पलें लगेगी तो दोस्तों यह मैंने पूरा बता दिया है कि अगर आप साधान पौल्रिफाम कर रहे हूं चाहिए इसी पौल्रिफाम कर रहे हूं निपल्स की संध्या फिडर की संध्या और टर्भो फिडर्स की प्सी चीजों को मैंने बता दिया-वर्प्रेश meli तो दोस्तों इसी साथ में वीडियो सुमाथ करना चाहा हूंगा । भन्यवाद झाल झाल